ना दिब्ब कुंडल मेरे कानों में, ना कोई कवच मेरा वस्त्र था, ना बासुदेव, ना गांडेव, धर्म ही मेरा शस्त्र था, कभी स्रेष्ट बनने की होड नहीं, उत्तम में संतोष था, कभी स्रेष्ट बनने की होड नहीं, उत्तम में संतोष था, सामर्थ था पुजाओं में, और प्रत्यंचा की टकार ही मेरा उद्गोश था, तीन बार अंगराज को पचाड़ा, फिर भी अहंकार में खोयान कभी होश था, कर्ण को मारना अधर्म नहीं, वो उसके कर्मू का दो कुछ था, कहते हैं युद्ध में हनुमान मेरी धोजा पर, कहते हैं युद्ध में हनुमान मेरी धोजा पर, और माधव मेरे आगे थे, किन्तु विराट युद्ध में मैं अकेला था, तब क्यों से ना लेकर भागे थे, दुर्योधन को बचाया गंधर्वों से, जब प्राणों की रच्छा की थी अंगराज फिर किस बात का गुरूर था निहत्थे परवान चलाने के पच्छ में मेरा कभी ना मर्म था और तच्छा को बान पर जो बिठाया अंगराज वो भी तो अधर्म था कर्ण को हर्स था माता पिता का अशपर्स था सारा जीवन में रहा बनबास में फिर भी ना कहा जीवन में संखर्स था माधों ने कहा था ऐसा बक्त आएगा मैं होंगा पच्छपाती और अरजून अधर्मी कहाएगा भूल कर धर्म कर्म को हर कोई कर्ण कर्ण दाएगा